रिज़ल्ट वाला दिन आया हमारा तो अ, मुझे पता भी नहीं रिज़ल्ट आउट हो गया कि मेरा आपके सबकॉन्शियस में रहता है कि तुम्हें ये चीज़ करनी है, तो आप अलर्ट रहते हो, आप देखते हो कब आएगा, कब नहीं आएगा, कॉन्शियस रहते हो, क्यूरियोसिटी होती है कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। मेरे अंदर वो चीज़ नहीं थी, मैं अपना लग गया दूसरे काम में जो मैं मेडिकल वाला था, उसमें लग गया मैं। तो अ, रिज़ल्ट आया तो मेरे थे उसमें 155 नंबर, 140 पे होना था, मैंने बोला लो एक और टायर, मेरे तो बर्डन बढ़ गया, मतलब अब थोड़ा-सा होने लगा कि नहीं अब तो ये बोल दूँगा।
<chuckles>
तो मैंने एक बार सोचा कि नहीं बोलता हूँ, मैंने सच बता रहा हूँ, मैंने एक बार सोचा कि नहीं मैं बोल देता हूँ, नहीं हुआ।
हाँ।
और दिक्कत वाली बात ये थी जो हमारा मेरा जो एडमिट कार्ड था ना, आज आजकल तो पता ही है कि अ, फ़ोन किया भाई कहाँ है? सेंटर जाना है, चल छोड़ के आता हूँ। भाई एडमिट कार्ड की फ़ोटो निकलवानी है, तो भाई को मतलब दोस्तों को भेज दिया। अब वो घर घर पहुँच गए सारे कि इसका तो हो गया।
तो उन्होंने चेक कर लिया।
मैं चुप था, मेरा कुछ नहीं, वो सारे मुझसे पहले घर पहुँच गए, मतलब मेरे हैं दोस्त यार, घर पहुँच गए, इसका तो हो गया। अब हो गया, अब अब मैं क्या बोलूँ उनको, अब हो गया।
<chuckles>
मैं तो सोच रहा था कि मतलब थोड़ा-सा मैं सोच रहा था कि मैं मैं मतलब रात का टाइम ना मुझे बहुत अ, सही लगता है। रात के टाइम में ना मैं यही सोचता हूँ कि क्या करना है, कैसे करना है, नहीं हो रहा, क्या नहीं हो रहा, ये सब मैं अपने ना ऐसे होता है ना कि पूरे दिन कर लिया, अब चेक करते हैं।
मेडिटेशन एक तरीके से।
हाँ, कि मतलब आज ये किया, कहाँ लैक हो रही है, मॉक टेस्ट में क्या गलत हो गया, ये कैसे है, ये कैसे, ये सब सोचता हूँ। मैं कहा सोचेंगे 1-2 दिन में, ऐसा तो नहीं है कि कल ही फॉर्म निकल के ख़त्म हो जाएगा। तो ये था, पर उससे पहले ही घर आ गए सारे कि इसका तो हो गया। अब हो गया तो मेरे लिए एक दूसरा मैं मेरा ये था कि मैं पूरा दिल से लग जाऊँ अपने उसमें मेडिकल में। जो होता है, जो एज होती है 11वीं 12वीं ना, मतलब ऐसा कुछ होता है ना कि बिल्कुल अ, सुप्रीम गई है कि ऐसा कि बच्चे मतलब सोचें कि इसकी तो Government JOB लग गई तो ये सुप्रीम होगा या फिर कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी होगा, ऐसा कुछ नहीं था। बहुत ही मतलब ठीक-ठाक, ऐसा नहीं कि अ, टॉप कर रहे हैं हर से उसमें अ, मिड टर्म में टॉप कर रहे हैं उसमें।
कई लोग यही सोच के अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं अपने आप को कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा पढ़ाकू होगा।
तो मेरा यही था कि अ, बिल्कुल ऐसा नहीं था कि मतलब बहुत 24 घंटे बुक में घुसा हुआ हूँ, ऐसा कुछ नहीं। कॉलेज लाइफ तो मैंने देखी नहीं भैया, सच बता रहा हूँ मैं, ओपन से था मेरा कॉलेज।
हाँ।
तो मेरा ये था कि अ, ऐसा कुछ अ, टॉप स्टूडेंट हाँ।
घर पे पता चल गया सबको कि इसका हो गया है।
हाँ, टॉप स्टूडेंट बिल्कुल नहीं था मैं, बिल्कुल ऐसा डिसेंट वाला स्टूडेंट था मैं। ये ना लगे बच्चों को कि ये मतलब ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी, ये तो ईज़ी है, ये तो ऐसे ही बोल रहा है कैजुअली। तो मेरे मतलब मेरा एम ही कुछ और था, इसीलिए मैं इतना कैजुअल आज भी हूँ और उस टाइम पे भी था कि नहीं ठीक है, हो गया।
हुँ, हुँ।